Welcome दोस्तों, आप सबका स्वागत है मेरे चैनल Ease It Classes पर। आज हम ट्वेल्थ लेक्चर पढ़ रहे हैं इस लेक्चर series का, और आज की क्लास में हम सीखेंगे कि electricity bill के क्वेश्चंस कैसे सॉल्व करते हैं बोर्ड एग्जाम्स में। अगर क्वेश्चन आता है electricity bill कैलकुलेट करो पूरे मंथ का या एक हफ्ते का या जितने भी टाइम का, तो उस, तो ऐसे क्वेश्चंस को हम किस तरह से सॉल्व करते हैं आज के हम क्लास में ये सीखेंगे। पहला क्वेश्चन हम ICSE बोर्ड का लेते हैं और दूसरा क्वेश्चन हम cbse बोर्ड में आया हुआ सॉल्व करेंगे। तो चलिए अपनी क्लास शुरू करते हैं। तो first question, an electric iron rated 220 volt and 2 kilowatt. ठीक है, आपके पास एक आयरन है, प्रेस करने वाली एक मशीन है आयरन, जिसकी की रेटिंग है 220 वोल्ट, जिसको कि 220 वोल्ट पर ऑपरेट किया जा रहा है। This is your answer number 1। ठीक है, इसको 220 वोल्ट पर ऑपरेट किया जा रहा है और इस आयरन का पावर है 2 kilowatt, 2 kilowatt. ठीक है, if it is used for 2 hours daily, ठीक है, तो टाइम कितना दे रखा है, 2 आवर्स डेली आप उसको इस्तेमाल करते हो। Find the cost of running it for 1 week if it's cost, if it cost rupees 4.25 पर kilowatt hour. मतलब टोटल टाइम आपको दे रखा है, टोटल टाइम आपको दे रखा है 7 डेज, क्योंकि 1 week is equal to 7 days होता है। और रेट है आपका, अ, कॉस्ट किस रेट से दे-, आपको मिल रही है वो electricity, rate of electricity, rate of electricity क्या है बच्चों, 4.25 रुपीस पर kilowatt hour. मतलब एक kilowatt hour अगर आप बिजली खर्च करोगे तो आपको 4.25 रुपीस पे करने पड़ेंगे। ठीक है, तो अब आपको पूरे हफ्ते भर कितने पैसे देने पड़ेंगे वो इस क्वेश्चन में पूछा है। आपके पास एक electric आयरन है जो कि 220 वोल्ट पे चलाई जाती है, 2 kilowatt उसकी पावर है, और अगर उसको 2 घंटा रोज़ चलाया जा रहा है तो टोटल कॉस्ट निकालनी है अगर उसे एक हफ्ते तक चलाएँगे इस रेट के हिसाब से। ठीक है, तो देखो बच्चों किस तरह से निकालना है। ये आपको पता है कि उसको एक kilowatt hour को, एक kilowatt hour का 4.25 रुपीज़ है। अगर आप टोटल kilowatt hour निकाल लो, अगर आप टोटल kilowatt hour निकाल लो तो टोटल kilowatt hour को इससे मल्टीप्लाई कर दो तो टोटल कॉस्ट मिल जाएगी। अब टोटल kilowatt hour कैसे निकालते हैं, तो देखो, अ, उसकी पावर है 2 kilowatt, ठीक है, और एक दिन में उसे 2 घंटा चलाया जा रहा है, तो in one day, in one day आप लिखो इन वन डे, ठीक है ना, in one day total energy consumed कितना आएगा देखो, एक दिन में दो किलो वाट की मशीन को आप दो घंटे चला रहे हो, ठीक है। तो in one day total energy consumed is two kilowatt into two hours, ये वन डे का बता, बता रहा हूँ, ठीक है, वन डे। तो वन डे में कितना आ जाएगा, four kilowatt hour, four kilowatt hour. तो एक दिन में आपने कितना इस्तेमाल करा, फोर किलो वाट आवर, और आपको टोटल कॉस्ट कितने की निकालनी है, वन वीक की। तो देयरफॉर इन वन वीक, ठीक है, in one week total energy consumed, total energy consumed कितनी हो जाएगी बच्चों, four kilowatt hour into seven, that is twenty eight kilowatt hour, ठीक है ना। अब आप देखिए cost of one kilowatt hour कितनी है, four point two five rupees, therefore total cost अपने कितनी निकल जाएगी, twenty eight kilowatt hour into four point two five rupees. तो ये इसका आंसर आएगा रुपीज़ वन वन नाइन, ठीक है। तो इतना आपको टोटल कॉस्ट पड़ेगी पूरे हफ्ते की। मैं एक बार आपको जल्दी से फिर से बता देता हूँ। एक electric आयरन थी जिसको 220 वोल्ट पे चलाया जा रहा था, दो किलो वाट की पावर थी उस आयरन की, और उसको दो घंटा रोज़ चलाया जा रहा था। आपको बताना था कि एक हफ्ता अगर उस आयरन को चलाया जाएगा तो इस रेट के हिसाब से टोटल कितना रुपये आपको पे करना पड़ेगा। तो पावर आपको दे रखी थी, एक दिन का, एक दिन में दो घंटे चला रहे थे, और आप जानते हो एनर्जी होता है, एनर्जी की यूनिट होती है किलो वाट आवर, ठीक है, Electrical energy की यूनिट होती है किलो वाट आवर। तो एक दिन में कितना एनर्जी खर्च हुआ, तो किलो वाट को आवर से मल्टीप्लाई कर दिया, दो घंटा चल रही है एक दिन में, तो चार तो चार किलो वाट आवर एक दिन में यूज़ हुआ। अब एक हफ्ते में कितना एनर्जी कंज्यूम हो जाएगा, तो एक दिन में सात दिन होते हैं, तो फोर किलो वाट आवर एक दिन का था, सात दिन से मल्टीप्लाई कर दिया twenty eight kilowatt hour. अब टोटल कॉस्ट देखिए, ये हमने निकाल दिया एक हफ्ते में टोटल एनर्जी कितनी कंज्यूम, कंज्यूम हुई, ठीक है। अब एक किलो वाट आवर का फोर पॉइंट टू फाइव रुपीज़ था, तो टोटल कॉस्ट कितना आ गया वो हमने कैलकुलेट कर लिया। तो यहाँ पे बच्चों ये इजीली क्वेश्चन हमने सॉल्व कर लिया। अब चलिए हम सेकंड क्वेश्चन पे चलते हैं। ये क्वेश्चन आपका CBSE बोर्ड में पूछा गया है। Calculate the total cost of running the following electrical devices in the month of September at the rate of if the rate of one unit of electricity is rupees six. अब सितंबर के मंथ में आपको बिल कैलकुलेट करना है। यहाँ पर आप बच्चों आप ये सोच सकते हो कि टोटल डेज तो हमें दे ही नहीं रखे हैं कितने दिन का निकालना है, बट आप ध्यान रखो आपको बोला है in the month of September, September में कितने डेज होते हैं आप ये देख लो, और पूरे सितंबर का कॉस्ट आपको निकालना है। तो सितंबर में आपको टोटल डेज थर्टी होते हैं, ठीक है। तो आप लिखोगे टोटल डेज कितने होते हैं थर्टी, ठीक है ना। और at the rate of one, if the rate of one unit of electricity is rupees six, तो रेट ऑफ एनर्जी कंज्यूम्ड कितना है, आपको कितना पे करना पड़ रहा है, रुपीज सिक्स पर और वन यूनिट, यूनिट का मतलब होता है kilowatt hour, पर kilowatt hour. एक kilowatt hour का आपको छः रुपये पे करना पड़ रहा है, तीस दिन तक का आपको बिल निकालना है, ठीक है। और आपका अप्लायंस क्या है, ये पहला है आपका हीटर, ठीक है, जो कि है पावर है जिसकी हज़ार वॉट और उसको पाँच घंटे डेली चलाया जा रहा है, T is equal to five hours daily, ठीक है। और दूसरा है आपका फ्रिज, रेफ्रिजरेटर, रेफ्रिजरेटर, ठीक है, इसकी पावर है आपको फोर हंड्रेड वॉट दे रखी है और उसको ऑपरेट किया जा रहा है टेन आवर्स डेली तक। तो अब आपको बच्चों टोटल एनर्जी कंज्यूम्ड निकालनी है और उसके बाद फिर उस एनर्जी का कॉस्ट निकालनी है, कैलकुलेट द टोटल कॉस्ट। देखिए यहाँ पर आपको दे रखा है कि एक किलो वाट एंड एक kilowatt hour use करोगे तो आपको छः रुपये पे करने पड़ेंगे। तो आप क्या करो, इनको, इन दोनों सामान को तीस दिन तक इस्तेमाल करने में टोटल कितना kilowatt hour use हुआ वो निकाल लो, उसको छः से मल्टीप्लाई कर दो, आपको टोटल कॉस्ट मिल जाएगी ईजिली, ठीक है। तो देखो पहले हीटर के लिए कैलकुलेट करते हैं, फॉर हीटर, हीटर के लिए देखो तो इन वन डे, एक दिन में देखो कितना इस्तेमाल होता है। Total energy, total energy used is equal to power into time, ये हम जानते हैं एनर्जी का फॉर्मूला होता है पावर इनटू टाइम, ठीक है। तो पावर कितना हो रहा है, थाउजेंड वॉट, और टाइम कितना हो रहा है, पाँच आवर्स। ये एक दिन का है बच्चों, ठीक है, फॉर इन वन डे। तो total power into total time, ध्यान रखिएगा टाइम आवर में होना चाहिए और पावर वॉट में होनी चाहिए। अगर ये टाइम मिनट में है तो आप उसको आवर्स में कन्वर्ट कर लोगे, सेकंड्स में है तो आवर्स में कन्वर्ट कर लोगे, ठीक है। तो एक दिन में कितना पावर यूज हो, कितना एनर्जी यूज हो रही है, five thousand watt hour. But आपको यूज़ क्या करना है, kilowatt hour, क्योंकि kilowatt hour ही स्टैंडर्ड यूनिट होती है जिसका हमें कॉस्ट दे रखी है और इसी को वन यूनिट बोला जाता है। जो उसने बोला ना cost of one unit of electricity, one kilowatt hour को ही वन यूनिट बोला जाता है। One kilowatt hour is equal to one unit electricity, ठीक है। तो इसको kilowatt hour में कन्वर्ट करना पड़ेगा, तो थाउजेंड से डिवाइड करना पड़ेगा। ये आप जानते हो, जैसे वन के जी is equal to thousand gram, उसी तरह से one gram is equal to one by thousand K G, उसी तरह इतना वॉट आवर इज इतना upon thousand kilowatt hour. तो थाउजेंड से जब आप डिवाइड करोगे ये बन जाएगा फाइव kilowatt hour, ये आ जाएगा बच्चों इन वन डे, ठीक है। देयरफॉर इन थर्टी डेज कितना टोटल एनर्जी यूज हो जाएगा, थर्टी इंटू फाइव करोगे तो वन फिफ्टी kilowatt hour, ठीक है ना, वन फिफ्टी kilowatt hour. इसको इस तरह से लिखते हैं, के डब्ल्यू एच लिखते हैं, एच आर नहीं लिखते हैं, ठीक है, के डब्ल्यू एच।
ठीक है ना। तो इस तरह से तो 150 kilowatt hour आपने यूज़ कर लिया सिर्फ जब हीटर को चलाया 30 दिन तक। अब बात करते हैं हम रेफ्रिजरेटर की। रेफ्रिजरेटर फॉर वन डे निकालते हैं पहले। एक दिन में देखो रेफ्रिजरेटर को की पावर इतनी और टाइम इतना, ठीक है। तो total energy, total energy used कितना आ जाएगा, पावर इनटू टाइम, और ये हो जाएगा, पावर होता है 400 watt, sorry four hundred, four hundred watt into ten hours. तो सॉल्व करोगे ये हो जाएगा 4000 kilo watt, sorry 4000 watt hour, ठीक है। वॉट है और आवर है तो वॉट आवर बन जाएगा। अब अगर आप इसको kilowatt hour में करोगे तो 1000 से डिवाइड करोगे, this becomes 4 kilowatt hour this in one day. ये क्या था, इन वन डे था टोटल एनर्जी यूज्ड। आपको ये याद रखना है, total energy used in one day, total energy used is 4 kilowatt hour, ठीक है। देयरफॉर इन 30 डेज, 30 डेज में आप कितनी एनर्जी यूज़ कर लोगे, तो 4 को जब एक दिन का दे दिया, 30 दिन का पूछ रहा है, एक दिन 4, अगले दिन 4, अगले दिन 4, करते करते 30 दिन तक कितना हो जाएगा, तो मल्टीप्लाई कर लोगे, ये हो जाएगा 120 kilowatt hour, ठीक है। तो total energy used in the month of September, सितंबर के पूरे महीने में टोटल एनर्जी यूज क्या हुई, आपके पास दो ही कंपोनेंट्स थे, हीटर और रेफ्रिजरेटर, तो इन दोनों को आपने इस्तेमाल करा, तो टोटल एनर्जी कितना कंज्यूम हुई in the month of September अगर आप पूछते हो तो वो हो जाएगा 120 kilowatt hour plus 150 kilowatt hour, ठीक है, 150 kilowatt hour plus 120 kilowatt hour is equal to ये हो जाएगा 250, 270 kilowatt hour. तो टोटल एनर्जी निकल गई in the month of September 270 kilowatt hour. Now cost of 1 unit is equal to rupees 6, therefore total cost कितनी हो जाएगी, एक यूनिट electricity का आपको 6 रुपये देना होता है, तो टोटल इतनी, इतने यूनिट एनर्जी का कितना रुपये देना पड़ेगा, ये हो जाएगा 270 into 6 and this comes out to be six zero ज़ा zero, six seven ज़ा forty two, six to ज़ा ट्वेल्व एंड फोर सिक्सटीन इतना rupees. This is your total monthly cost in the month of September, ठीक है। मैं आपको फिर से एक बार बता देता हूँ कि क्वेश्चन को हमने किया कैसे। हमारे पास एक हीटर था जिसकी पावर 1000 वाट की थी और उसको 5 घंटे रोज़ चलाया जा रहा था। एक फ्रिज था जिसकी पावर 400 वाट थी और उसे 10 घंटा रोज़ चलाया जा रहा था। और आपको बोला था कि सितंबर के महीने का बिजली का बिल बताइए, और सितंबर के म-, महीने में हम जानते हैं कि 30 दिन होते हैं, ठीक है। तो टोटल डेज कितने हो गए, 30। और रेट ऑफ रेट बताया था कि कॉस्ट कॉस्ट का रेट बताया था कि किस हिसाब से बिल बनेगा तो उसका कॉस्ट था कि एक kilowatt hour या एक यूनिट का आपको छः रुपये देना पड़ेगा। तो हम सॉल्व कर हमने क्या करा, पहले एक दिन में निकाला कि टोटल एनर्जी कितना यूज़ करी हमने हीटर के लिए। तो हीटर के लिए हमने एनर्जी का फॉर्मूला जानते हैं पावर इनटू टाइम तो सॉल्व कर रहा तो फाइव थाउज़ेंड watt hour निकला, लेकिन यूनिट होता है kilowatt hour तो kilowatt hour में कन्वर्ट करने के लिए हज़ार से डिवाइड किया तो आ गया फाइव kilowatt hour. ये रफ में मैंने लिखा है, ठीक है, ये आप फेयर में नहीं लिखोगे, ये रफ है मतलब आपको समझाने के लिए लिखा है। तो ये फाइव kilowatt hour निकल गया। अब ये एक दिन का निकला और पूरे सितंबर महीने में कितने दिन होते हैं, तीस, तो तीस दिन में कितना निकल जाएगा, इतना kilowatt hour मल्टीप्लाई कर देंगे। अब फ्रिज की बात करते हैं, फ्रिज का एक दिन का टोटल एनर्जी निकाल दिया पावर इनटू टाइम, तो watt hour में निकल गया, तो चार kilowatt hour निकला, फिर उसके बाद हज़ार से डिवाइड करके। अब पूरे महीने का निकालना है तो तीस से मल्टीप्लाई किया तो 120 kilowatt hour निकल गया। तो अब हमने देखा कि पूरे महीने में दोनों इक्विपमेंट्स को फुल्ली चलाया तो टोटल एनर्जी कितना यूज हुआ, तो ये प्लस ये हो जाएगा तो 270 kilowatt hour आ जाएगा। और एक kilowatt hour का छः रुपये है, तो इतने kilowatt hour का कितना रुपये आएगा, तो हम मल्टीप्लाई कर देंगे तो ईजिली हमारा क्वेश्चन हो जाएगा। तो बच्चों यहाँ पर इस लेक्चर के साथ हम ये लेक्चर series को एंड कर रहे हैं electricity चैप्टर की। आप अपना बढ़िया से practice करिएगा, सारे कंसेप्ट्स पढ़िएगा। दोस्तों एक बात मैं आपको बताना चाहता हूँ, एक मैसेज कि कोई भी टीचर ऐसा दुनिया में नहीं होगा जो बोले आपसे कि आप सिर्फ मेरे लेक्चर्स देख लो तो आपका हंड्रेड परसेंट मार्क्स आ जाएगा। तो फिर आप सोचोगे हम लेक्चर्स करते क्यों हैं फिर। बच्चों हमारा लेक्चर आप देखोगे तो आपको जो सेल्फ स्टडी में अगर पाँच घंटा लगता है ये चैप्टर कंप्लीट करने में, आपको वही चैप्टर अब एक घंटे में लगेगा। अगर आपने मेरी सारी वीडियोस देख रखी हैं, फिर आप वापस अपने बुक खोलना और आप खुद नोटिस करोगे आपकी बुक कितने मक्खन की तरह ख़त्म हो जाएगी फटाक से, ठीक है। तो ये आप करिए, सेल्फ स्टडी ज़रूर करिए, ठीक है। सिर्फ चाहे मेरी चाहे किसी भी टीचर की, सिर्फ वीडियो लेक्चर्स पर डिपेंडेंट मत रहिए। हाँ, हम काफ़ी ज़्यादा हेल्प करते हैं आपकी, बट आपको सेल्फ स्टडी बहुत ज़रूरी करनी है। तो अपना ध्यान रखिए, खूब सारी मेहनत करिए। अभी आपके साल की स्टार्टिंग है तो अच्छे से practice करिए और wish you all the best for your preparation. तो इस लेक्चर में बस इतना ही, मिलते हैं हम अगले लेक्चर में एक नई लेक्चर series के साथ। Thank you very much.